Hello friends, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं गेहूं के आटे का बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और हेल्दी नाश्ता। जब भी आपके पास टाइम कम हो और आपको बहुत ज़्यादा ज़ोरों की भूख लग रही हो तो आप इस नाश्ते को फटाफट बनाकर खा सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी नाश्ता है। तो चलिए फ्रेंड, बिना किसी देरी के फटाफट से इस नाश्ते को बनाना स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लें। साथ में जो घंटी आती है उसे भी ज़रूर प्रेस कर दें ताकि हमारे चैनल पर जब भी नई वीडियो आए इसकी नोटिफिकेशन यानी कि मैसेज आपको मिल सके और आप फटाफट से वीडियो को वॉच कर सके। तो चलिए फ्रेंड, बिना किसी देरी के फटाफट से इस नाश्ते को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड, इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले हम आटा लगाएंगे। तो आटे के लिए हम ले रहे हैं यहाँ पर गेहूं का आटा। इसे हमने अच्छे से छान लिया है। तो एक कप जितना गेहूं का आटा लेंगे, उसमें हम ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक। नमक डालने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे आधा छोटा चम्मच जितना मेल्टेड घी। इससे हमारे नाश्ते में बहुत ही अच्छा सा क्रिस्प आएगा। तो यहाँ पर देखिए, इन सारी चीज़ों को हम आपस में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे ड्राईली मिक्स करने के बाद अब हम इसमें धीरे धीरे करके पानी डालेंगे और इसका हम एक सेमी सॉफ्ट डो तैयार करेंगे। तो जैसे हम नॉर्मल चपाती के लिए आटा लगाते हैं, सेम उसी तरह से आपको इस आटे को लगाना है। बहुत ज़्यादा हार्ड भी नहीं और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं। तो बस एक से दो मिनट हम इस आटे को अच्छे से मसल कर चिकना कर लेंगे ताकि हमारा जो आटा है वो अच्छे से स्मूथ हो जाए। तो आटे को अच्छे से नीट करने के बाद हम इसे एक से दो मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ देंगे, तब तक कि अपनी हम दूसरी तैयारी कर लेंगे। तो चलिए फ्रेंड, फटाफट से अपने चलते हैं नेक्स्ट स्टेप पर। तो फ्रेंड, अब अपने नाश्ते को बनाने के लिए हम इस्तेमाल करेंगे मूली। तो यहाँ पर हमने दो कच्ची मूली ली है, इसे हमने अच्छे से कद्दूकस कर लिया है। आपके पास जिस तरह का भी कद्दूकस है आप उससे अपनी मूलियों को अच्छे से कद्दूकस कर सकते हैं। तो मूलियों को हम एक बोल में ट्रांसफ़र कर देंगे। तो अब इस मूली के अंदर हम ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक और नमक डालकर हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। मूली के अंदर नमक डालने से ये थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाती है और इसके अंदर जो भी एक्स्ट्रा वाटर होता है वो रिलीज़ हो जाता है। तो नमक डालने से हमारी जो मूलियाँ होती हैं उसके अंदर का पारा पानी अच्छे से रिलीज़ हो जाता है। तो देखिए, इस तरह से अपनी मूलियों के अंदर नमक डालकर हम इसे दो से तीन मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ेंगे, तब तक कि हमारी जो मूली होगी वो सॉफ्ट हो जाएगी। दो से तीन मिनट के बाद हम इसे फिर से चेक करेंगे। तो देखिए, यहाँ पर हमारी मूली काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट हो गई है। तो नमक डालने से आप देख सकते हैं इसका जो भी वाटर होता है वो रिलीज़ हो जाता है इस तरह से। अब इसे हम हाथों से अच्छे से निचोड़ लेंगे इस तरह से, ताकि इसका एक्स्ट्रा वाटर निकल जाए। क्योंकि मूली के अंदर बहुत ज़्यादा पानी है, इससे हमारा जो नाश्ता होगा वो बनाने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगी। तो इसलिए हम इसके सारे पानी को अच्छे से निचोड़ लेंगे और और इसे हम एक दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो देखिए, यहाँ पर हमने जो मूली का पानी बचाया है, इससे चाहे तो आप आटा भी गूंद सकते हैं, ये बिल्कुल भी वेस्ट नहीं है। आप चाहे तो इसे किसी सब्जी में भी डाल सकते हैं, बिल्कुल भी टेस्ट ख़राब नहीं होगा। यहाँ पर अब इसे हम एक दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे, बाद में हम इसे यूज़ कर लेंगे। तो तो यहाँ पर अब हम एक बोल ले लेंगे और इसमें हमने जो अपनी मूली को ड्राई करके रखा था उसे हम इसमें ऐड करेंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे दो से तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च। हरी मिर्च आप अपने स्पाइस के अकॉर्डिंग ही डालिएगा। बहुत ज़्यादा हरी मिर्च अगर आप नहीं खाते हैं तो आप इसकी जगह पर रेड चिली फ्लेक्स भी ऐड कर सकते हैं। तो इसके बाद हम इसमें डालेंगे खूब सारी फ्रेश हरी धनिया। इससे हमारे नाश्ते में बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आएगा। तो धनिया आपको एक्स्ट्रा डालनी है। तो धनिया डालने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे बारीक कटी हुई प्याज। अगर आप प्याज नहीं खाते हैं तो आप प्याज को स्किप कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको एक मीडियम साइज़ की प्याज को अच्छे से चॉप करके इसमें ऐड करना है। तो यहाँ पर हमने तीन छोटे चम्मच के करीब प्याज इसमें डाली है। तो अब इन सारी चीज़ों को हम आपस में अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
तो सारी चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो अब फटाफट से हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा नमक। तो यहाँ पर हमने ऑलरेडी इसमें नमक डाला है, तो बहुत ही केयरफुली आपको नमक डालना है। हमारे आटे में भी नमक है, तो बस थोड़ा सा ही नमक इसमें ऐड करेंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच जितना भुना हुआ ज़ीरा पाउडर। उसके बाद हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच जितना गरम मसाला पाउडर। आप चाहें तो इसमें सारे मसाले ऐड कर सकते हैं, लेकिन हमने यहाँ पर बेसिक मसाले यूज़ किए हैं। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच जितना लाल मिर्च पाउडर। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे आधा छोटा चम्मच जितना अमचूर पाउडर। आप चाहें तो चाट मसाले का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सारे मसालों को हम अच्छे से इसमें मिक्स कर देंगे। तो यहाँ पर हाथों से इसे मिक्स करेंगे ताकि सारी चीज़ें आपस में अच्छे से मिक्स हो जाएँ। तो यहाँ पर हमारी ये चटपटी सी स्टफिंग रेडी हो चुकी है। तो इसे अब हम साइड में रख लेंगे और अब अपने आटे को हम चेक कर लेंगे। तो देखिए आटा हमारा काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। तो अब फटाफट से इसकी हम दो लोइयाँ तोड़ लेंगे। तो मीडियम साइज़ की आपको इसकी दो लोइयाँ बना लेनी है और हाथों से इसे अच्छे से चिकना कर लेना है। तो लोइयों को आपको हाथों से अच्छे से चिकना कर लेना है ताकि जब आप इसे बेलें तो इसमें अंदर बिल्कुल भी क्रैक्स नहीं आए। तो देखिए यहाँ पर हमने दोनों लोइयों को अच्छे से स्मूथ कर लिया है हाथों में। तो अब फटाफट से अपनी लोई को हम ले लेंगे और इसे हम बेलना स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पर आपको इसे नॉर्मल रोटी की तरह ही बेलना है। अगर आपको लग रहा है कि ये थोड़ा सा चिपक रहा है तो आप इसके ऊपर थोड़ा सा सूखा आटा लगाकर इसे बेल सकते हैं। तो इसकी कोई इक्वायर शेप आपको नहीं देनी है, जैसे बेल रहा है वैसे बेल लें, टेढ़ा मेढ़ा जैसा भी हो रहा है। तो देखिए इस तरह से आपको इसे अच्छे से बेलना है, लेकिन आपको इसे जितना हो सके उतना पतला बेलना है। तो देखिए हमने इसे अच्छे से बेल लिया है। तो अब हमने जो अपनी स्टफिंग तैयार की उसे हम ले लेंगे और इस तरह से स्टफिंग को हम चारों तरफ अच्छे से स्प्रेड करेंगे। आप चाहें तो यहाँ पर चम्मच की हेल्प से या फिर हाथों की हेल्प से इसे अच्छे से स्प्रेड कर सकते हैं। तो देखिए हमने इसे अच्छे से स्प्रेड कर दिया है। तो अब एक पिज़्ज़ा कटर की हेल्प से हम इस तरह से इस पर कट मारेंगे। तो पहले हम साइड में इस तरह से एक एक कट लगाएंगे, उसके बाद हम बीचों बीच में इस तरह से इसके कट लगाएंगे। इसके बाद अब इसे हम फोल्ड करेंगे। तो यहाँ पर फोल्ड करने का तरीका बहुत ही ज़्यादा बेसिक है। तो सबसे पहले हम इस साइड को उठाएंगे और फिर इसे इस तरह से इसके ऊपर रख देंगे। फिर दूसरी साइड को उठाएंगे और इसे हम इस तरह से इसके ऊपर प्रेस कर देंगे। अब यही सेम प्रोसेस हम दूसरी वाली साइड पे भी करेंगे। उसके बाद इस तरह से इसे अच्छे से प्रेस कर देंगे ताकि ये बिल्कुल भी खुले नहीं। अगर थोड़ी बहुत स्टफिंग बाहर आ रही है तो आप उसे इस तरह से हाथों से निकाल सकते हैं। इस तरह से आप देखिए इसे अच्छे से प्रेस करके बना लेना है। तो कॉर्नर्स को आपको अच्छे से सील कर देना है ताकि जब हम इसे पकाएं तो ये बिल्कुल भी खुले नहीं। तो इस तरह से आप देख सकते हैं हमारा पहला नाश्ता बनकर रेडी हो चुका है। तो इसे हम हाथों से इस तरह से हल्का सा बढ़ा लेंगे और हल्का सा पतला कर लेंगे। तो यहाँ पर हमारा ये पहला नाश्ता बनकर रेडी हो चुका है। इसी तरह से अपने सारे नाश्ते को बनाकर रेडी करेंगे। तो अब फटाफट से अपने नाश्ते को हम सेक लेंगे। तो सेकने के लिए हम इस तरह के पैन का इस्तेमाल करेंगे। नॉनस्टिक पैन से हमारा नाश्ता बहुत ही ज़्यादा अच्छे से कुक हो जाता है। तो इस तरह से सबसे पहले हम इसके ऊपर रखेंगे और गैस की फ्लेम हम एकदम मीडियम रखेंगे ताकि हमारा नाश्ता बहुत ही अच्छे से कुक हो। तो यहाँ पर आप ध्यान रखिएगा इसे आपको मीडियम फ्लेम पर ही कुक करना है ताकि नाश्ता बहुत ही अच्छे से लेयर में आए। तो देखिए जब ये एक साइड से अच्छे से क्रिस्पी हो जाएगा तो हम इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल लगाकर इसे अलट पलट कर दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से सेकेंगे। तो बहुत ही पेशेंस के साथ आपको इस नाश्ते को कुक करना है। इससे हमारी नाश्ते में बहुत ही अच्छे से लेयर पड़ेगी और हमारा नाश्ता बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी भी बनेगा। तो देखिए एक से दो मिनट हो चुका है इस नाश्ते को सेकते हुए। जैसे जैसे ये कुक होता जाएगा आप देखेंगे इसका जो साइज़ होगा वो थोड़ा सा डबल होने लगेगा और ये फूलने भी लगेगा। तो तो देखिए हमारे नाश्ते में काफ़ी अच्छे से कलर आने लगा है। तो बस इसी तरह से हम इसे अलट पलट कर दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से सेकेंगे ताकि ये अच्छे से क्रिस्पी हो जाए। जब आपको लगे कि ये दोनों साइड से काफ़ी अच्छे से क्रिस्पी हो गया है और इसमें बहुत ही अच्छा सा कलर आ चुका है तो आपको इसे फटाफट से निकाल लेना है। तो देखिए बहुत ही कम तेल में हमारा ये नाश्ता बनकर रेडी हो जाता है और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी होता है। तो चलिए फ्रेंड अब फटाफट से इसे हम सर्व कर लेते हैं। तो बनकर तैयार हो चुका है हमारा ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और बहुत ही ज़्यादा हेल्दी नाश्ता। तो ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और हमें कमेंट पे बताइएगा कि आपको हमारी आज की रेसिपी कैसी लगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। हम मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।